हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, यहाँ पे सामाजिक विज्ञान का 825 ई एक्स सेट को पूरा यहाँ पे हल देखेंगे। चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये खंड अ है, इसमें से आपका पहला सवाल है, निम्नलिखित नेताओं में से किसने एक गुप्त संगठन यंग इटली बनाया था? तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का आपका सही जवाब होगा जूसेपे मैत्सिनी। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए अब अगले सवाल को देखते हैं। यहाँ पे देखिए आप दूसरा नंबर का कि निम्नलिखित में से 1871 में जर्मनी का प्रथम सम्राट किससे घोषित किया गया था, सम्राट घोषित हुआ था? तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब होगा ए, कैसर विलियम प्रथम। ठीक है, दूसरा नंबर का सवाल है, तीसरा नंबर का आपका है, सत्रह सौ नवासी में फ्रांस में किस प्रकार का शासन था? तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब होगा बी, असीमित राजतंत्र था। अगला सवाल है फ्रेंड्स कि ब्रिटेन में कार्न कानून समाप्त करने का क्या कारण था? तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब था उद्योगपतियों एवं शहरी लोगों का विरोध था। ठीक है, अब फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे आपका पांचवा नंबर का सवाल है कि 1944 में ब्रेटन वुड्स सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ था? तो फ्रेंड्स कहाँ पे? तो अमेरिका में हुआ था। ठीक है, इसका सही जो अमेरिका होगा। अगला सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन सा विशेष संघ सूची से है? तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब आपका होगा व्यापार। ठीक है, अब चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे आपका सातवां नंबर का है कि श्रीलंका में कौन सा बहुसंख्यक वर्ग है? तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब है सिन्हली। कौन सा है? सिन्हली है। ठीक है, अगला नंबर का है कि निम्नलिखित देशों में कहाँ संघात्मक शासन नहीं है? तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब होगा श्रीलंका। श्रीलंका में संघात्मक शासन नहीं है। अगला सवाल है फ्रेंड्स, महात्मा गांधी का विचार था, देखिए धर्म को कभी भी राजनीतिक से अलग नहीं किया जा सकता, तो इसका सही जवाब ए होगा। अगला सवाल देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे है कि निम्नलिखित में से कौन सा लोकतंत्र से संबंधित है? तो फ्रेंड्स यहाँ पे इसका सही जवाब डी होगा। ठीक है, इनमें से सभी। ठीक है, अब अगले सवाल को देखते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए आप निम्नलिखित में से किस राज्य में सीढ़ीदार खेती की जाती है? तो इसका सही जवाब होगा उत्तराखंड। अगला सवाल है फ्रेंड्स, निम्नलिखित में से कौन सी रबी की फसल है? तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे इसका सही जवाब सी होगा, चना। ठीक है, अगला सवाल है फ्रेंड्स कि मोनाजाइट रेत में निम्नलिखित में से कौन सा खनिज पाया जाता है? तो फ्रेंड्स इसमें कौन सा पाया जाता है? तो थोरियम पाया जाता है। ठीक है, इसका सही जवाब सी होगा। अगला सवाल चौदह नंबर का आपका है कि निम्नलिखित में से कौन सा उद्योग चूना पत्थर को कच्चे माल के रूप में प्रयुक्त कर, करता है? तो इसका सही जवाब होगा सी, सीमेंट। ठीक है, अगला देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपका सवाल है कि निम्नलिखित पड़ोसी देशों में से मानव विकास के लिहाज से किस देश की स्थिति भारत से बेहतर है? तो फ्रेंड्स देखा जाए तो इसका किसका है? तो नेपाल का है, तो इसका सही जवाब होगा नेपाल। ठीक है, अब चलिए फ्रेंड्स अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए यहाँ पे आपका है सोलह नंबर का कि निम्नलिखित में से कौन खनिज धात्विक है? तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब धात्विक खनिज कौन है? लौह अयस्क है, ठीक है, इसका सही जवाब लौह अयस्क होगा। सत्रह नंबर का आपका है कि एक वस्तु का अधिकांश प्राकृतिक प्रक्रिया से उत्पादन में सम्मिलित है, तो फ्रेंड्स कौन है? तो इसका प्रारंभिक क्षेत्र होगा, ठीक है। अगला नंबर का है कि एंथ्रासाइट का संबंध निम्नलिखित में से किस खनिज से है? तो फ्रेंड्स देखिए एंथ्रासाइट का संबंध किससे है फ्रेंड्स? तो आपका कोयला से है, इसका सही जवाब होगा कोयला, ठीक है। आपका सम उन्नीस नंबर का सवाल है फ्रेंड्स कि निम्नलिखित में से किस वर्ष बांग्लादेश ग्रामीण बैंक की स्थापना हुई थी? तो फ्रेंड्स कब हुई थी? 1980 में हुआ था, ठीक है। अगला सवाल है फ्रेंड्स कि सार्वजनिक और निजी क्षेत्रों का वर्गीकरण निम्नलिखित में से किस आधार पर निर्धारित किया जाता है? तो फ्रेंड्स किसके आधार पर? तो आर्थिक गति की प्रकृति के आधार पर। तो इसका सही जवाब होगा आपका बी, ठीक है, आर्थिक गति की प्रकृति के आधार पर, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपका ये खंड ब है, ठीक है, और यहाँ पे ये प्रश्न आप देख सकते हैं किस प्रकार से प्रश्न पूछे गए थे, सभी प्रश्न है, ठीक है। अब यहाँ पे आपका अगला है, अगला पेज देख लीजिए किस प्रकार के सभी प्रश्न पूछे गए थे, ठीक है। आपको फ्रेंड्स बताए थे कि महात्मा गांधी जी के बारे में पढ़ के जाइएगा। देखिए यही आपका मॉडल पेपर का है और सेम टू सेम यही क्वेश्चन आया है। आपको बताए भी थे कि इस सवाल को आप पढ़ के एक दो बार जरूर जाइएगा फ्रेंड्स। यहाँ पे देख लीजिए फ्रेंड्स, ठीक। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे मानचित्र वाले सवाल आपको कराए थे, सभी सवाल क्या आपको बताए थे फ्रेंड्स, 1920 वाला बताए थे, वह स्थान जहाँ महात्मा गांधी नमक कानून तोड़ा था ये भी बताए थे आपको, जालियांवाला बाग हत्याकांड वाला भी बताए थे, वह स्थान महात्मा गांधी किसान सत्याग्रह कहाँ पे ये भी, और चौरी चौरा वाला घटना ये भी आपको कराया गया था, ठीक है। ये प्रश्न है। फिर इसके बाद आपको ये सभी बताए थे कि लखनऊ के उत्तर प्रदेश की राजधानी का है, नर्मदा नदी पर एक बना बांध, सरदार सरोवर बांध, ये सभी आपको फ्रेंड्स प्रश्न कराए थे, ठीक है। आप यदि देख के वीडियो गए होंगे तो आप इन सभी को आप अच्छे प्रकार से करके आए होंगे बोर्ड के एग्जाम में, मानचित्र के साथ सभी कराए थे, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।